दोस्तों, क्या आपको पता है कि Uttarakhand के हसीन पहाड़ों में अब सफ़र करना होगा और भी आसान और रोमांचक? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नए ropeway projects की, जो ना सिर्फ टूरिज़्म को बूस्ट करेगा बल्कि हमें पॉल्यूशन से भी छुटकारा देगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इन रोपवेज़ के बारे में जो Uttarakhand के पहाड़ों की अद्भुत सैर कराएगी और Dehradun, Kedarnath, Yamunotri और हेमकुंड साहिब तक आपकी पहुंच को ये रोपवे आसान बनाएगी। दोस्तों, पहाड़ों में ये रोपवे प्रोजेक्ट बनने की कई फ़ायदे हैं, जैसे कि कम एरिया में बिना पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए इन रोपवे को बनाया जा सकता है। दोस्तों, काफ़ी कम पैसे में आप इन रोपवे का सफ़र कर पाएंगे और साथ ही साथ ट्रैफिक के झंझट से भी आप बचेंगे। दोस्तों, Uttarakhand के Dehradun से Mussoorie तक एक रोपवे का निर्माण किया जा रहा है, जिसका फेज़ वन सितंबर 2026 तक कंप्लीट होने की उम्मीद है। दोस्तों, इस रोपवे का मेन मकसद है Dehradun और Mussoorie के बीच का सफ़र को 15 मिनट में पूरा करना, जो कि अभी एक घंटे 50 मिनट से लेकर तीन घंटे तक का समय लगता है, जो कि ट्रैफिक के ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों, ये रोपवे 5.5 किलोमीटर लंबा होगा और इसके प्रत्येक केबिन में 10 यात्री यात्रा कर पाएंगे और ये रोपवे एक बार में 1300 यात्री को ट्रांसपोर्ट कर सकता है। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट को बनाने में लगभग 300 करोड़ रुपए का खर्च होने वाला है और ये रोपवे मोनोकेबल Technology पर बेस्ड है, जो कि हर मौसम यात्रा करवाने में सक्षम होगा। दोस्तों, इसके बाद Kedarnath, हेमकुंड साहिब और Yamunotri रोपवे का डिटेल वीडियो हमारे चैनल में पहले से मौजूद है और इन सारे वीडियो का लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उन वीडियो को ज़रूर देखिए। तो दोस्तों, आपने देखा कैसे ये रोपवे प्रोजेक्ट्स सिर्फ सफ़र को आसान नहीं बल्कि हमें विकास की नई दिशा में ले जा रहा है। और दोस्तों, ये प्रोजेक्ट ना सिर्फ टूरिज़्म को बूस्ट करेगा बल्कि हमें सफ़र का एक नया एक्सपीरियंस भी देगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, share करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।